जी को MODAK विशेष प्रिय क्यों है? गणेश जी को शास्त्रों और पुराणों में मंगलकारी माना गया है। MODAK गणेश जी के इसी व्यक्तित्व को दर्शाता है। MODAK का अर्थ होता है आनंद देने वाला। गणेश जी MODAK खाकर आनंदित होते हैं और अपने भक्तों को भी आनंदित करते हैं। गणपति अथर्वशीर्ष में तो यहाँ तक लिखा गया है, यो MODAK सहस्त्रेण यजति स वांछित फलमवाप्नोति। यानी जो भक्त गणेश जी को एक हजार MODAK का भोग लगाता है, गणेश जी उसे मन चाहा फल प्रदान करते हैं और उसकी सभी मनोकामनाएं, सभी मुरादें पूरी करते हैं। MODAK के प्रति गणेश जी का असीम प्रेम उनकी बुद्धिमानी का परिचय भी है। कहते हैं एक बार गणेश जी का एक दांत परशुराम जी से युद्ध के दौरान टूट गया था। इससे अन्य चीज़ों को खाने में तकलीफ होती है क्योंकि उन्हें चबाना पड़ता है और MODAK काफ़ी मुलायम होते हैं जिससे उन्हें चबाना नहीं पड़ता। यह मुंह में घुल जाते हैं और इसका मीठा स्वाद मन को आनंदित कर देता है। इसलिए फ्रेंड्स, गणेश जी को MODAK विशेष प्रिय है। तो फ्रेंड्स, आइए हम सब अपने BAPPA को MODAK का प्रसाद लगाएं और उन्हें भी आनंदित करें और स्वयं भी आनंदित हो जाए। जय गणेश। जी को MODAK विशेष प्रिय क्यों है? गणेश जी को शास्त्रों और पुराणों में मंगलकारी माना गया है। MODAK गणेश जी के इसी व्यक्तित्व को दर्शाता है। MODAK का अर्थ होता है आनंद देने वाला। गणेश जी MODAK खाकर आनंदित होते हैं और अपने भक्तों को भी आनंदित करते हैं। गणपति अथर्वशीर्ष में तो यहाँ तक लिखा गया है, यो MODAK सहस्त्रेण यजति स वांछित फलमवाप्नोति। यानी जो भक्त गणेश जी को एक हजार MODAK का भोग लगाता है, गणेश जी उसे मन चाहा फल प्रदान करते हैं और उसकी सभी मनोकामनाएं, सभी मुरादें पूरी करते हैं। MODAK के प्रति गणेश जी का असीम प्रेम उनकी बुद्धिमानी का परिचय भी है। कहते हैं एक बार गणेश जी का एक दांत परशुराम जी से युद्ध के दौरान टूट गया था। इससे अन्य चीज़ों को खाने में तकलीफ होती है क्योंकि उन्हें चबाना पड़ता है और MODAK काफ़ी मुलायम होते हैं जिससे उन्हें चबाना नहीं पड़ता। यह मुंह में घुल जाते हैं और इसका मीठा स्वाद मन को आनंदित कर देता है। इसलिए फ्रेंड्स, गणेश जी को MODAK विशेष प्रिय है। तो फ्रेंड्स, आइए हम सब अपने BAPPA को MODAK का प्रसाद लगाएं और उन्हें भी आनंदित करें और स्वयं भी आनंदित हो जाए। जय गणेश। जी को MODAK.